अखिलेश यादव की राजनीति की क्लास में एंट्री असल में अब हुई है और पहली क्लास 2022 का विधानसभा चुनाव था उनका, जहां पर उनको यह समझ में आया होगा कि चुनाव जीतने के लिए इंटरनेट पर वायरल होने वाली 15 सेकंड की क्लिप की जरूरत नहीं होती है। क्लिप के जरिए आप राकेश टिकैत जैसा आंदोलन खड़ा कर सकते हैं, लेकिन यूपी का चुनाव नहीं जीत सकते हैं। और अखिलेश यादव का पूरा जो चुनावी प्रचार की तैयारी और 2022 की विधानसभा के चुनाव की राजनीति थी ना, वो 15 सेकंड के क्लिप पर ही आधारित रही है। और आप जिससे वोट मांगने जा रहे थे अखिलेश यादव, वो जनता एक घंटा बैठ करके चाय की दुकान पर यह तय करती है कि अपनी बार खेत में बहत्तर चौबीस धान लगाना है या बहत्तर बयालीस लगाना है, उसे आप 15 सेकंड की क्लिप से लुभा देंगे। और जनता को लुभाने के लिए अखिलेश यादव ने अजब चेहरों को चुना था। एक ठो ओमप्रकाश राजभर थे, एक ठो स्वामी प्रसाद मौर्य। आज सुबह से इन दोनों की तस्वीर के साथ एक ठो गाना वायरल हो रहा है। तस्वीर आपकी स्क्रीन पर है, गाना हम पढ़ देते हैं क्योंकि अगर गाना लगा देंगे तो कॉपीराइट आ जाएगा। गाने की दो पंक्तियां हैं, काहो मंगरू अब का करबा, केकर अब की छान उजरबा। छान मतलब छप्पर जिसमें गरीब लोग रहते हैं। तो ऐसे नेताओं को अपना फ्रंट अखिलेश यादव ने बनाया था पूर्वांचल और अवध में। इनके भरोसे इनको लगा था कि पूर्वांचल ऐसे ही जीत जाया जाएगा। और अगर समाजवादी पार्टी समाजवाद में यकीन करती है तो उसे बताना चाहिए कि जिनके साथ गठबंधन किया था वो कौन थे, अपने पार्टी का जो पैसा खर्च किया वो किनके ऊपर खर्च किया और कहां प्रचार कर रहे थे। पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अकेले चौधरी चरण सिंह बने घूम रहे जयंत सिंह ने कितना आपको फायदा पहुंचवाया है और कितनी सीटें समाजवाद की विचारधारा को जितवा दी हैं। जनता के पैसों से करोड़ों की बस लेकर के घूमने वाले अखिलेश यादव को बताना चाहिए कि जो सारा पैसा वो जनता से लेते हैं डोनेशन के रूप में, वो व्हाइट हाउस बनवाने में खर्च हो जाता है या फिर जनता के लिए कुछ करते धरते और सोचते भी हैं। और वैसे 11 तारीख वाले टिकट को लेकर के भी क्या प्लान है अखिलेश यादव का, बताना यह भी चाहिए। Janta Junction Show में आज इन्हीं तमाम मुद्दों के मद्देनजर बात करेंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी की विजय हुई है, बहुमत मिला है, संभवतः योगी आदित्यनाथ फिर से मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। योगी आदित्यनाथ ने उन तमाम मिथकों को तोड़ने का काम किया है, तमाम इतिहासों को तोड़ने का काम किया है, नया इतिहास लिखा है। योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के पहले ऐसे मुख्यमंत्री होंगे जिनको अब तक, अगर आप इतिहास देखेंगे उत्तर प्रदेश का, तो अब तक कोई लगातार मुख्यमंत्री नहीं बना है। पांच साल का कार्यकाल चलाने के बाद योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के पहले ऐसे मुख्यमंत्री होंगे जो लगातार दो बार प्रदेश की सत्ता को संभालेंगे। और अखिलेश यादव की समाजवादी विचारधारा एक बार फिर से पीछे छूट गई है। ऐसा नहीं है कि उत्तर प्रदेश की जनता समाजवादी विचारधारा का समर्थन नहीं करती है, बल्कि अखिलेश यादव का जो निजी समाजवाद है, जिसमें गुंडों का भरण पोषण और पालन पोषण भरा हुआ है, जनता उसका समर्थन नहीं करती है। जनता मुद्दों का समर्थन करती है, जनता अपनी सुरक्षा की बात करती है। जनता अखिलेश यादव जैसे पंद्रह सेकंड की क्लिप काट करके बनाए गए मुद्दों पर यकीन नहीं करती। आज इन्हीं तमाम चीजों के मद्देनजर बात करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और यह है Janta Junction Show.
इस बात को स्वीकार करने में कोई दो राय नहीं होनी चाहिए कि रोजगार उत्तर प्रदेश की बहुत बड़ी समस्या है, छुट्टा जानवर बहुत बड़ी समस्या थी। इसके अलावा भी तमाम समस्याएं हैं जिनको हल किया जाना आवश्यक है। जब समस्याएं होती हैं, किसी का भी राज हो, अगर जनता को मौका मिलेगा कि आप चुनिए कि आपकी समस्या को कौन हल कर सकता है, तो वो उसी व्यक्ति को चुनेगा कि जो समस्या को हल करने के सबसे ज्यादा करीब दिखेगा, भले ही उसके राज में भी वो समस्याएं रही हों। लेकिन समाजवादी पार्टी को इन तमाम मुद्दों से, इन तमाम चीजों से कोई मतलब नहीं था। उनको मतलब सिर्फ इतना सा था कि अपने वोटर को कैसे अंधेरे में रखा जा सके। समाजवादी पार्टी अपने प्रत्याशियों का नाम तक नहीं सार्वजनिक कर पाई, अपने कितने ऐसे प्रत्याशियों के बारे में डिटेलिंग नहीं कर पाई, अपने कितने प्रत्याशियों का सोशल मीडिया पर प्रचार नहीं कर पाई, क्योंकि वो लोग समाजवादी नहीं थे। वो लोग जो थे उसके बारे में गंभीरता से बात करने की आवश्यक है, आवश्यकता है और जांच उनके बारे में गंभीरता से हो रही है और की जाएगी आगे भी। अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश के एक बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं और उनकी समझ का स्तर देखिए कि वो बता रहे थे कि उत्तर प्रदेश की विधानसभा में हम बताएंगे योगी आदित्यनाथ को कि विपक्ष में बैठना क्या होता है। लेकिन सवाल योगी आदित्यनाथ से नहीं जनता पूछ रही है, बल्कि अखिलेश यादव से जनता पूछ रही है कि क्यों अखिलेश यादव अगर विधानसभा में इतने इंटरेस्टेड हैं तो पहले क्यों विधानसभा में नहीं बैठे, और अब अगर विधानसभा चुनाव जीतेंगे, क्योंकि दिखाई दे रहा है कि अखिलेश यादव बड़े मार्जिन से करहल जीत रहे हैं, तो क्या वो योगी आदित्यनाथ के खिलाफ विपक्ष में बैठेंगे या फिर सांसदी बरकरार रख के मौज काटेंगे? क्योंकि अगर अखिलेश यादव को उत्तर प्रदेश की जनता की परवाह होती और अगर असल में उनको जनता से फर्क पड़ता और वो ये मान रहे होते कि उत्तर प्रदेश की सरकार निरंकुश है और उत्तर प्रदेश की सरकार सही काम नहीं कर रही, योगी आदित्यनाथ ताकत के नशे में चूर हैं, तो विधानसभा में बैठे होते, ना कि लोकसभा के सांसद बनके इधर उधर मजा काट रहे होते। वो विधानसभा में बैठ करके पूछ रहे होते, जनता के सवाल उठा रहे होते और जनता के प्रतिनिधि के तौर पर वहां बात कर रहे होते, क्योंकि विपक्ष का काम यही होता है। लेकिन उन तमाम चीजों को नहीं कर पाए और इसीलिए उत्तर प्रदेश की जनता ने एक बार फिर से उनको राजनीति से उत्तर प्रदेश की उठा करके फेंक दिया है और लगातार 10 वर्षों तक उत्तर प्रदेश की सत्ता से बाहर रहने का श्राप दिया है। इसका मतलब यह है कि जनता ये मानती है कि अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश के लिए उपयुक्त नहीं है, बल्कि उत्तर प्रदेश के लिए योगी ही उपयोगी है। इस बात पर जनता का पूरा यकीन है। अखिलेश यादव क्या इस चीज को बता पाएंगे कि उनको जनता से उत्तर प्रदेश की कितना फर्क पड़ता है? क्योंकि अगर फर्क पड़ रहा होता तो उनको पता होता कि उत्तर प्रदेश की जनता क्या चाहती है और वो नहीं चाहती है कि माफियाओं और उनके बंधुओं को टिकट बांटा जाए। और अपने गठबंधन में मौजूद नेताओं के बारे में पता होता कि ओमप्रकाश राजभर से तब ये नहीं कहलवा रहे होते कि सारे माफियाओं और गुंडों के साथ हमारे संबंध हैं, दर्जनों ऐसे लोगों को टिकट नहीं दे रहे होते कि जिनके, जिनसे लोगों के उस इलाके की बहू और बेटियां डरती हो। अखिलेश यादव ने चुनाव के आखिरी दिनों में ईवीएम को मुद्दा बनाना शुरू किया। मतलब अगर कहीं मूर्खता होती होगी होगी तो वो खुद ही फांसी लगा करके मरने वाली होगी, क्योंकि पंजाब में भाजपा एकदम नीलबटे सन्नाटा हो रही है और अपने तमाम वादों और यहां तक कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपनी जान की बाजी तक लगा दी, उसके बावजूद भी चुनाव में सीट तो छोड़िए वोट के लिए भाजपा वाले तरस गए हैं, वहां भाजपा वाले मैनेज नहीं कर सकते थे। उत्तर प्रदेश में देखिए, जिस सीट से मैं आता हूं, निजी अनुभव, गोसाईगंज विधानसभा सीट, वहां पर समाजवादी पार्टी जीती है, जबकि भाजपा के साथ पूरा सिंपैथी वोट वहां पर था। पिछले बार विधायक भी भाजपा के ही थे, तो आराम से जीत जाना चाहिए था और अगर जरूरत पड़ती तो ईवीएम सेट हो जाती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। तो तमाम राजनीतिक दलों को अखिलेश यादव की इस गलती से और एक तरीके से कहा जाए जो अंधकार उनकी आंखों के सामने छाया हुआ था और अपना क्रिएट किया हुआ अंधकार, उस चीज से सीखना और समझना चाहिए कि समाजवादी पार्टी जैसी गलती अगर आप नहीं करेंगे तो आप पंजाब वाली आम आदमी पार्टी बन जाएंगे, और अगर इसी तरह का हो अल्लाह फालतू करते रहेंगे तो आप अखिलेश यादव बन जाएंगे, जो लगातार दस वर्षों तक उत्तर प्रदेश की सत्ता से बाहर रहेंगे। ऐसे समय में जब उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव के बराबर कोई तीसरा नेता नहीं है, अखिलेश यादव के सामने सिर्फ योगी आदित्यनाथ की चुनौती है, मायावती समाप्त हो चुकी है, तो अखिलेश यादव को और मजबूत होना चाहिए था, जबकि अखिलेश यादव कमजोर हुए हैं। रही बात जनता के मुद्दों की, तो अखिलेश यादव ने एक ऐसा मुद्दा नहीं उठाया जो जनता का मुद्दा हो। आगे हम किसान आंदोलन और बात करेंगे, लेकिन उसके पहले बीच में अखिलेश यादव ने यूरिया का मुद्दा उठाने की कोशिश करी, लेकिन किसान उसमें अपने आप को कनेक्ट नहीं कर पाया, क्योंकि उसको पता है बीते पचास सालों से इसी तरह की समस्याएं समय समय पर होती रहती है। छुट्टा साणों को मुद्दा बनाया, तो क्या जवाब था अखिलेश यादव के पास, उसका हल जनता के पास क्या लेकर के जा सकते थे? पीछे भी हमने इसके बारे में बात करी थी अखिलेश यादव के पास अगर छुट्टा सांड समस्या है तो छुट्टा सांडों का हल भी अखिलेश यादव के पास होना चाहिए था, कोई हल उनके पास नहीं था। अखिलेश यादव को समझना ही चाहिए कि मुद्दा सोशल मीडिया पर पंद्रह सेकंड की वायरल क्लिप्स नहीं बनता है, पंद्रह सालों से जिस वजह से आदमी परेशान होगा वो मुद्दा होता है। और भारतीय जनता पार्टी ने उन्हीं में से एक मुद्दा पकड़ा, क्योंकि इन समाजवादियों की सरकार के वक्त में कानून व्यवस्था की क्या स्थिति थी वो पंद्रह सालों से ऐसे ही चलती आ रही थी, और वही मुद्दा सब जो भारतीय जनता पार्टी ने बनाया और कानून व्यवस्था का ऐसा मुद्दा बनाया, उसका तोड़ अखिलेश यादव के पास न था और न कभी रह पाएगा। अखिलेश यादव को बात समझनी और स्वीकार करनी और सीखनी चाहिए कि जनता की आंखें बहुत तेज हैं, वो पहचानती है कि कौन उपयोगी है और कौन अनुपयोगी। कुल मिलाकर के अगर आप समझेंगे तो अखिलेश यादव ने न सिर्फ अपने आप को अपने क्रिएटेड अंधकार में रखा, बल्कि अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं और नेताओं और जनता को अंधकार में रखने की कोशिश करी। लेकिन अंधकार जैसे जैसे दूर जाता है वहीं कहीं प्रकाश भी तैरने लगता है, तो उस वजह से अंधकार जो है उस आखिरी वोटर तक नहीं पहुंच पाया जिसने एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में सरकार को रिपीट किया है। और रही बात भारतीय जनता पार्टी की, जो बहुमत मिला है तो वो तो भारतीय जनता पार्टी वालों को मुबारक हो, लेकिन पूरे चुनाव के दौरान तमाम माहौल बने, लेकिन आखिर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार रिपीट हो रही है। यह ऐतिहासिक है और इस चीज को स्वीकार करना चाहिए। और साथ ही साथ यह चर्चा होनी चाहिए कि जिन मुद्दों को विपक्ष अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी ने बनाया कि भारतीय जनता पार्टी के लिए वो नुकसानदायक साबित होंगे और पूरी की पूरी राजनीति उत्तर प्रदेश के विपक्ष की खास करके अगर देखें और अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी की राजनीति वो इसी पर केंद्रित रही और केंद्रित करने की कोशिश की गई कि जो जनता के मुद्दे हैं उनको अपने तरीके से क्रिएट किया जाए, सेल्फ क्रिएटेड मुद्दे हों, ना कि जनता के मुद्दे हों, क्योंकि उससे एक प्रतिशत आबादी भी कनेक्ट नहीं कर पा रही थी। लेकिन इन तमाम चीजों के बाद वही चीज हमको देखने को मिला कि उन मुद्दों का एक प्रतिशत भी असर उत्तर प्रदेश में नहीं देखने को मिला। उसमें सबसे बड़ा मुद्दा किसानों का रहेगा, जो एक हम कहेंगे कि अगर सबसे बड़ा मुद्दा देखा जाए और एक लंबे वक्त तक चलने वाला मुद्दा, सबसे बड़ा मुद्दा किसानों, किसानों का रहा। किसान आंदोलन हुआ, लखीमपुर खीरी में हिंसा हुई और साफ तौर पर सबने माना कि भारतीय जनता पार्टी को यह सत्ता से बाहर कर देगा। जो कि किसान या जो लोग एक साल तक उत्तर प्रदेश और दिल्ली के बॉर्डर पर जमे रहे, उनकी मेहनत उत्तर प्रदेश में रंग लाएगी। अब सवाल है कि क्या उनकी मेहनत रंग लाई या फिर जो चीजें कही जा रही थी उस आंदोलन का उत्तर प्रदेश से कोई वास्ता नहीं है, जमीन पर उत्तर प्रदेश में उस आंदोलन को कोई समर्थन नहीं मिला है, क्या वो सच था? और इस बात को मजबूती पंजाब चुनाव के नतीजे देते हैं, क्योंकि वहां पर तो सत्ता बदली है, लेकिन वहां सत्ता पर अरविंद केजरीवाल आए हैं जो किसान आंदोलन पर एक शब्द नहीं बोलते थे और सिर्फ तस्वीर खिंचाने के लिए किसान आंदोलन के आखिरी दिनों में वहां पर पहुंचे हैं और उनको पंजाब चुनाव जितवा दिया गया। क्यों? क्योंकि वो किस जो आंदोलन था वो देश भर के किसानों का आंदोलन नहीं था, वो सिर्फ पंजाब और हरियाणा के उन ठेकेदारों का आंदोलन था जो अपने 200 बीघे के फार्म को कहीं किसी को 100-100 50-50 बीघे जो है दे देते हैं कॉन्ट्रैक्ट पर और उसके बाद अपना जो है मजा मार रहे होते हैं कहीं और बैठ करके। उनका आंदोलन था और उस वजह से कहीं भी जमीन पर उस आंदोलन का असर देखने को नहीं मिला और पंजाब में आम आदमी पार्टी को इसीलिए फंड किया गया, उनकी तरफ से सपोर्ट किया गया, सहयोग किया गया। और इन तमाम चीजों से समझना चाहिए कि जो किसान आंदोलन या वैसे मुद्दे हैं जिनसे जनता नहीं कनेक्ट करती है उत्तर प्रदेश में, अगर हम रघुराज प्रताप सिंह की बात करें तो बीच में उनका बयान एक आया था, उन्होंने कहा था कि किसान आंदोलन और छुट्टा जानवर उत्तर प्रदेश का मुद्दा नहीं है, उनको जो बना रहा है वो बेवकूफी कर रहा है, क्योंकि उसका हल किसी के पास नहीं है। और किसान आंदोलन सिर्फ पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोगों का भावनाओं में बहा हुआ आंदोलन था, क्योंकि जो कानून थे, जो तमाम चीजें थी, उसका बहुत ना फायदा ना बहुत नुकसान उत्तर प्रदेश की अधिकतर जनता को कहीं नहीं दिखाई दे रहा था, चाहे पूर्वांचल हो, अवध हो और मध्य उत्तर प्रदेश हो, जो बुंदेलखंड वाला इलाका आता है, वहां पर इतने बड़े किसान हैं ही नहीं कि 100-200 बीघा खेती करें और उनको कोई उससे असर पड़ जाए। 10-12 बीघे वाले किसान के लिए वो आंदोलन नहीं था, वो मुद्दा नहीं था और उसी को सबसे बड़ा मुद्दा अखिलेश यादव ने बनाने की कोशिश करी। इसके अलावा और भी मुद्दे हैं जिन पर बात करनी चाहिए। अखिलेश यादव ने कई सारे नेता आयात किए थे, ममता बनर्जी, संजय राउत, तेजस्वी यादव, कहां हैं वो लोग? कितना आपको वोट दिलवा पाए? आप थर्ड फ्रंट बनाने के लिए उत्तर प्रदेश की जनता और समाजवादी पार्टी का जो समर्थन करने वाले लोग हैं उनका इस्तेमाल कर रहे हैं और उनको समझ में नहीं आएगा कि आप उनका इस्तेमाल कर रहे हैं।
जयंत चौधरी, इनको बना दिया एकदम चौधरी चरण सिंह का रेप्लिकेटर बना दिया कि चौधरी चरण सिंह के अगर असली वारिस कोई है एक तरीके से कि चौधरी चरण सिंह आज की तारीख में अगर कोई है तो जयंत चौधरी है। कितनी सीट आपको पश्चिमी उत्तर प्रदेश में दिलवा पाए, और अगर नहीं दिलवा पाए हैं तो आप अपने कार्यकर्ताओं को जवाब दीजिए जाकर के कि आपने उनको अंधेरे में रखा था। और बाकी जहाज का टिकट करवा लिया है, वो योगी आदित्यनाथ तो जाएंगे नहीं, तो खुद टिकट करवा लीजिए। और गोरखपुर बड़ी अच्छी जगह है, वहां पर मंदिर वंदिर है, वहां पर जाकर के आराम करिए और थोड़ा सा अगर आप उस माहौल में रहेंगे तो आपको समझ में आएगा और चक्षु भी खुलेंगे आपके कि चीजों की आसपास की समझ भी आपके अंदर आ सके, और जो आपने अपने कोटर बंद कर लिए हैं दिमाग के, जनता की समझ बंद कर ली है, वो आपको शायद समझ में आ जाए। बाकी आप लोग राय क्या रखते हैं कमेंट बॉक्स में बताएं और साथ ही साथ वीडियो को साझा करें। अब बढ़ चलते हैं कार्यक्रम के अगले हिस्से की तरफ जो है इन शॉर्ट। पहली खबर राजस्थान से, कांग्रेस के संसदीय कार्य मंत्री शांति धारीवाल के विवादित बयान पर सदन में आज विपक्ष ने जोरदार हंगामा किया। भाजपा विधायकों ने वेल में आकर के नारेबाजी करी। नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया और मार्शल के बीच धक्का मुक्की भी हुई। हंगामा बढ़ता देख करके स्पीकर सीपी जोशी ने एक घंटे के लिए सदन की कार्यवाही को स्थगित कर दिया और ये तमाम चीजें हुई। उसके बाद विपक्ष के सदस्यों ने जमकर के नारेबाजी करी। हालांकि मंत्री शांति धारीवाल ने अपने फिर से सदन जब शुरू हुई उसके बाद अपने बयान पर माफी मांग ली। इसके अलावा एक खबर पंजाब से, पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है। आम आदमी पार्टी की हवा में सभी का सुपड़ा साफ हुआ है। प्रचंड बहुमत से आप कार्यकर्ताओं में जश्न का माहौल है। कांग्रेस की हालत जैसे पूरे देश में वैसी वहां पर हो गई, यानी खराब हो गई है। भारतीय जनता पार्टी भी वहां पर कुछ नहीं कर पाई है, यानी कि कांग्रेस से भी बदतर स्थिति भाजपा की वहां देखने को मिली है। कई बड़े बड़े नेता चुनाव हार रहे हैं और इसके अलावा पंजाब कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू भी चुनाव हार गए हैं। उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और भारतीय जनता पार्टी की हालत तो बताने भी लायक नहीं है कि वहां पर क्या कुछ हुआ है। इसके अलावा एक खबर छत्तीसगढ़ से, छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने राज्य का वित्त वर्ष 2022-23 का बजट विधानसभा में पेश किया। गोधन को तवज्जो देते हुए उन्होंने अनूठी पहल की और गोबर के बने बस्ते में बजट का दस्तावेज रख करके लेके आए। ध्यान देने वाली बात है, यही कांग्रेस गोबर का बड़ा विरोध करती है जब गोबर पे कोई बात करता है। बजट में सीएम बघेल ने सरकारी कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना की बहाली समेत कई अहम घोषणाएं की। सीएम बघेल ने बजट में राजीव गांधी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना के तहत सालाना सहायता छह हजार रुपए से बढ़ा करके सात हजार करने का ऐलान किया है। इसके अलावा एक खबर कश्मीर से, घाटी में सुरक्षा बलों ने दो जगहों पर ऑपरेशन चलाया, इसमें तीन आतंकी मारे गए। पहली मुठभेड़ पुलवामा के नैना बटपोरा में हुई। इस तलाशी में इस दौरान दो आतंकी मारे गए। इलाके में तलाशी अभियान दोपहर के बाद तक जारी रहा। मौके से हथियार और बड़ी मात्रा में गोला बारूद भी बरामद किए गए। इसके बाद सेना और सीआरपीएफ को सूचना मिली थी और उसके बाद संयुक्त टीम ने मौके पर वहां जाकर के इस अभियान को अंजाम दिया है। आज के इन शॉर्ट्स में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं कार्यक्रम के अगले हिस्से की तरफ, जो है आज का कानून। बैंक घोटालों के आरोपी रोटोमैक ग्लोबल कंपनी कानपुर के मालिक राहुल कोठारी को इलाहाबाद, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बड़ी राहत दी है। हाईकोर्ट ने उन्हें सशर्त अंतरिम जमानत देते हुए रिहा करने का आदेश दिया है।
अठहत्तर सौ करोड़ रुपए के बैंक घोटाले के आरोपी राहुल कोठारी मामले में अदालत ने गंभीर धोखाधड़ी जांच अधिकारी से निवेदन पर चार सप्ताह के भीतर जवाब मांगा है। इस मामले की अगली सुनवाई 16 अप्रैल को होगी। जस्टिस ओम प्रकाश की सिंगल बेंच ने आदेश दिया है कि बैंक घोटालों के आरोपी रोटोमैक ग्लोबल कंपनी कानपुर के मालिक राहुल कोठारी के मामले में कोर्ट ने कहा कि जमानत अर्जी खारिज होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने मानवीय आधार पर याचिका को अंतरिम जमानत दी। सुप्रीम कोर्ट ने राहुल कोठारी के पिता और मां की मौत होने के और याचिकाकर्ता के इकलौते बेटे होने के आधार पर उनको अंतरिम जमानत दी है। कोर्ट ने कहा है कि जमानत अर्जी तय होने तक याचिकाकर्ता अंतरिम जमानत का हकदार है। ये कोर्ट का फैसला है और इनका अगर मामला देखें तो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से कोई राहत न मिलने के बाद राहुल ने कंपनी के मामलों की सुनवाई के लिए बनाई गई स्पेशल कोर्ट में सरेंडर कर दिया था। इसके बाद अब उन्हें हाई कोर्ट से जाकर के राहत मिली है, यानी अपने ही केस को दूसरे तरीके से उन्होंने खुलवाया था और उसकी प्रोसीडिंग करवाई थी। आज के कानून के हिस्से में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं कार्यक्रम के आखिरी हिस्से की तरफ, जो है नसीहत। आज किसी बहुत महान व्यक्ति की बात नहीं कहेंगे, अपने मन की बात कहेंगे। चुनाव खत्म हो गया है, अपनी अपनी पार्टी के प्रति प्रतिबद्धता की वजह से जिन जिन दोस्तों मित्रों के साथ बोलना बंद कर दिया था उनसे बोलना शुरू कर दीजिए। जमीन पर वही काम में आएंगे, नेता होता तो आते जाते रहते हैं। बाकी आप क्या राय रखते हैं कार्यक्रम को लेकर के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ ही साथ वीडियो को साझा करिए। फिलहाल के लिए इतना ही। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप Janta Junction Show देख रहे थे। कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश थे। शुक्रिया।